हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Nursing ki duniya में। तो साथियों, आज की जो नोटिस है ये बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव एंड यूजफुल रहने वाली है, क्योंकि आज के वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं BTSC यानी कि बिहार तकनीकी सेवा आयोग के अंतर्गत बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है। खासकर ये नोटिस जो है anm 10709 वालों के लिए, ठीक है साथियों। तो फाइनली वो दिन आ गया जब हमें पता चल गया है कि anm 10709 का Counseling कब से कब तक चलेगा। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इन्फॉर्मेशन को। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले साथियों, आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, इन साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे कि मेरे द्वारा दिया गया हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन बिना किसी देरी के सबसे पहले आप तक पहुंचे। ओके साथियों, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें आप, और हम चलते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो साथियों, मैं आप लोग को बता दूं कि ये नो न्यूज़ जो है ये प्रभात खबर के द्वारा आ रही है। साथियों, आप लोग अंदाज़ा नहीं लगा सकते हो कि नोटिस के लिए, न्यूज़ के लिए मैं कितना सुबह से यहाँ पे इस पे मेहनत करी जा रही हूँ, ठीक है साथियों। तो जल्दी से आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए यहाँ पे आज की जो न्यूज़ है ये क्या रहने वाली है। दोस्तों, यहाँ पे साफ-साफ बताया जा रहा है, यहाँ पे साफ-साफ कहा जा रहा है कि BTSC जॉब अगले साल, यहाँ पे अगले साल 5 तरह के पदों के लिए होगी काउंसलिंग, 2 पेंडिंग रिजल्ट भी हो सकते हैं जारी। यहाँ पे अगले साल की बात की जा रही है, आप देख पा रहे हो कि अभी दिसंबर है और अगले साल जस्ट जनवरी, ठीक है। एंड यहाँ पे साफ-साफ कह दिया गया है, बिहार तकनीकी सेवा आयोग साल 2023 में नर्सिंग कॉलेज में tutor, ANM, OT assistant, ECG technician and इसके साथ ही एक्सरे टेक्नीशियन के पदों पर नियुक्ति के लिए काउंसलिंग आयोजित किया जाएगा। साथियों, आप देख पा रहे होंगे कि साफ-साफ कह दिया है यहाँ पे 2023 में, ठीक है। और बात किसकी की जा रही है, anm। तो अभी जो है हाल फिलहाल में anm तो बस एक ही है, 10,709, ठीक है। एंड इसके साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि अगले साल जो है बिहार तकनीकी सेवा आयोग 5 पदों के लिए काउंसलिंग आयोजित करेगा। इसमें नर्सिंग कॉलेज में tutor, ANM, OT assistant, ECG technician and x-ray technician के पदों पर नियुक्ति शामिल है। साथ ही 2 पेंडिंग परीक्षाओं के रिजल्ट भी जारी करेगा। इसमें जूनियर इंजीनियर और आयुष चिकित्सक की भी नियुक्ति है। इसमें जेई की भी बात की जा रही है, ठीक है साथियों। ये देख के आप लोग को थोड़ी सी दुख होगा, ठीक है, कि anm पद के लिए यहाँ पे काउंसलिंग जो है अप्रैल मई में। साथियों, यहाँ पे साफ-साफ बताया गया है 2023 में। तो फाइनली जो है 2023 में आप लोगों का पोस्टिंग हो ही जाएगा, भले वो जनवरी में हो या फिर वो अप्रैल में जाके हो, ठीक है। तो सबसे अंत में यहाँ पे anm पद के लिए काउंसलिंग जो है आयोजित होगी। तो anm की जो है आप लोग, जैसा कि आप लोग को मैं पिछले वीडियो के माध्यम से बता चुकी हूँ साथियों कि anm में जो है काफ़ी यहाँ पे काफ़ी कैंडिडेट ने फॉर्म फिल किया है, मतलब बहुत ही भारी संख्या में है, दस हज़ार सात सौ नौ, आप समझ रहे हो यहाँ पे कैंडिडेट ही है तो फॉर्म फिल कितना हुआ होगा। यह अप्रैल मई में शुरू होगी। दस हज़ार आवेदक होने के कारण इस जो है काउंसलिंग में लगभग दो महीने तक चलने की संभावना, और ये जो है काफ़ी लंबी सूची तैयार की जाएगी, क्योंकि यहाँ पे आप लोग को पता है कि जैसे ही दस हज़ार सात सौ नौ है तो एम श्योर साथियों यहाँ पे जो है पच्चीस हज़ार कैंडिडेट को जो है बुलाया जाएगा काउंसलिंग में, ठीक है। तो इसीलिए जो ये जो है बहुत ही बड़ी यहाँ पे चलेगी कि साफ साफ बता भी दिया गया है कि दो महीनों तक चलने की संभावना है, क्योंकि वहाँ पे जो है anm 10709 का अभी तक पूरी काम जो है काउंसलिंग में बुलाने की पूरी प्रक्रिया कंप्लीट नहीं हुई है। तो ये जो है संभावना है, एक्सपेक्टेड जो है टाइम है ये बताया जा रहा है। तो सितंबर या उसके बाद ही यह काउंसलिंग का रिजल्ट आ पाएगा। यहाँ पे काफ़ी यहाँ पे बड़ी लिस्ट होने के कारण थोड़ी सी देरी होगी, लेकिन सितंबर तक आने की बात कही जा रही है, मतलब कि 2023 में जो है आप पक्का यहाँ पे साथियों ज्वाइन कर पाओगे। एंड इसके साथ ही आप जनवरी तक ट्विटर के रिगार्डिंग भी देख सकते हो कि ट्विटर में यहाँ पे 650 आवेदक होने पर ख़त्म हो जाएगी। क्या है, इसको आप पॉज करके या फिर एसएस लेके स्क्रीनशॉट लेके आप इसको पढ़ पाएंगे, ठीक है। एंड इसके साथ अगर आप जेई के बारे में भी इंफॉर्मेशन चाहते हो तो आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। जेई नियुक्ति मामला भी हाई कोर्ट में, तो इसको भी आप लोग अच्छे से पॉज करके पढ़ सकते हो, ठीक है साथियों। तो कैसी लगी ये इन्फॉर्मेशन? आई होप साथियों कि आप इस इन्फॉर्मेशन से संतुष्ट होंगे, तो वीडियो को लाइक करेंगे और चैनल पे पहली बार होंगे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करेंगे। तो मिलते हैं साथियों next informative and authentic video के साथ, तब तक के लिए चैनल पे बने रहें। बाय बाय, टेक केयर साथियों।